नमस्कार, मेरा नाम ब्रिज द्विवेदी है, आप देख रहे हैं live law. Kerala की स्पेशल एससी एसटी कोर्ट ने Madhu mob lynching case में दोषियों को सजा सुनाई। कोर्ट ने चौदह में से तेरह दोषियों को सात साल सश्रम कारावास और सोलहवें आरोपी मुनीर को तीन महीने की जेल की सजा सुनाई है। साथ ही पहले आरोपी पर एक लाख पाँच हजार रुपया और बाकी बारह आरोपियों पर एक लाख अट्ठारह हजार रुपये का जुर्माना भी लगाया है। सोलहवें आरोपी को आईपीसी की धारा तीन सौ बावन के तहत दोषी ठहराया गया है, उस पर पाँच सौ रुपये का जुर्माना लगाया गया है। चूंकि मुनीर पहले ही रिमांड के दौरान जेल की अवधि पूरी कर चुका था, इसलिए अदालत ने जुर्माना अदा करने पर उसे जेल से रिहा करने को कहा। मंगलवार को स्पेशल जज के एम रितीश कुमार ने 16 आरोपियों में से 14 को दोषी ठहराया, बाकी दो को बरी कर दिया था। फरवरी 2018 में Kerala के Attappady में कथित रूप से खाद्य सामग्री चोरी करने के आरोप में आदिवासी युवक Madhu की पीट पीट कर हत्या कर दी गई थी। आरोपियों के खिलाफ आईपीसी और एससी एसटी एक्ट की विभिन्न धाराओं के तहत मुकदमा दर्ज हुआ था। कोर्ट ने आरोपियों को गैर इरादतन हत्या का दोषी पाया। कोर्ट ने 20 अगस्त 2022 को गवाहों को प्रभावित करने को लेकर आरोपियों की जमानत रद्द कर दी थी। दरअसल हाई कोर्ट ने 16 आरोपियों में से 12 को जमानत दी थी। स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर ने यह आरोप लगाते हुए जमानत रद्द करने की मांग की थी कि मुकदमे के दौरान कई गवाह मुकर रहे हैं। बाद में जमानत रद्द करने के आदेश को हाई कोर्ट में चुनौती दी गई, लेकिन स्पेशल कोर्ट के आदेश को बरकरार रखा गया। 23 सितंबर 2022 को हाई कोर्ट ने एक आरोपी की अग्रिम जमानत याचिका भी खारिज कर दी थी, जिसने पीड़ित की मां को मुकदमे को आगे बढ़ाने की धमकी दी थी। पीड़ित की मां ने पुलिस में एफआईआर दर्ज कराई थी। आरोप लगाया था कि आरोपी जबरन उसके घर में घुसे और मुकदमे को आगे बढ़ाने से रोका, ऐसा नहीं करने पर जान से मारने की धमकी दी। इसी तरह के legal updates पाने के लिए live law को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करना ना भूलें। साथ ही कानून से जुड़ी खबरें पढ़ने के लिए आप live law की हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। शुक्रिया।